जेन, जल्दी करो, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, हमारा घर उड़ रहा है जेन, ये हमारा स्कूल है, तुमने देखा? हाँ हे दोस्तों, आप कैसे हो? वाउ, मैंने क्या सपना देखा? हमें आक्शन प्लान की जरूरत है, इस तरह, ठीक है? और यहां बलून्स आएंगे, फ्यू, हो गया सोफी, उड़ो, हमें अभी क्या भी ऐसे घर की जरूरत है क्या? उल्टा घर? सच में, तुम इससे जादा दूर तक नहीं उड़ पाओगी ओ, मुझे माफ कर दो, आप तुमें क्या लगता है? मुझे बस एक चीज पूछनी है, हम अभी भी यहां क्यूं है? प्यू, यह भारी है, इसे पल्टो, हम इसके उपर घर बनाएंगे इसमें दिवारे भी बनानी होगी जेन, चलो भी, मुझे पता है क्या करना है देखो, यह आसान है, हमें इसे नापना होगा तैयार हो, तुम्हारी सौ कहा है? यही है सोफी, मैं ये खुर कर सकती हूँ देखा, मैंने कर दिखाया, बहुत बढ़िया इन बीम्स की वज़े से दिवारे और मस्बूत हो जाएंगी इन्हें प्लाटफाम के कोने पर लगाएं अब ड्रिल करना है, आसान है अब कॉर्णर बीम्स लगाएं जेन, मदद करो, तुम कर सकती हो ठीक है सोफी, काम करते रहो हम यहाँ छट लगाएंगे अगर तुम एक साथ काम करोगे, तो यह हो जाएगा सोफी, हम कुछ भूल गए हमें दर्वाजे की भी ज़रूरत है यह यहाँ ठीक लगेगा कुछ बूट्स, और यह हो गया अब घर की एंट्रेंस और एक्जिट बन गई सोफी, सबसे जरूरी चीज़ क्या है? रूफ हाँ, हमें रूफ की जरूरत है और हमें इसकी जरूरत है चलो इसे घर पर रखे यह अच्छा दिख रहा है लेकिन रूफ को अच्छे से जोड़ न होगा तुम्हारी बारी है सोफी ठीक है लेकिन अभी भी बहुत सारा काम है अराम करने का समय नहीं है सोफी, मैं आ गई क्या तुमने मुझे याद किया? तुम क्या करने वाली हो जेन? यह कुछ नहीं है बस एक छोटी खिर्की है तुम्हारी डिल हमारे काम आएगी यह बढ़िया दिख रहा है बिल्कुल अब क्या है? जेन, अगर हमने घर में बे विंडो लगाई होती तो हाँ, यहाँ पर यह बढ़िया बनेगा यह रहा बेस इसके उपर ओर्निंग हो गया यहाँ पर खिर्की बनाए कितना अच्छा आइडिया है अब सबसे जरूरी चीज दिवारे यह कार्ट बोर्ट से बन सकती है थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ, सोफी राइट की तरफ और उपर तुम बिना कीलो के कार्ट बोर्ट की दिवारे बना सकती हो, स्टेपलर का इस्तमाल करके, जेन, रुको मत अभी बहुत सारा काम करना है मुझे पता है कार्ट बोर्ट की दिवारे बनाना बहुत आसान है फाल्त का हिस्सा काटे और ये हो गया जेन ने खिड की बना भीली है हो गया, अब पेंटिंग करने की बारी है मेरे पास बहुत अच्छा आइडिया है ब्रिक्स बढ़िया दिख रहे हैं बहुत कलरफुल है तुम कमालती हो सोफी मुझे पता है अभी तक मेरा काम नहीं हुआ चलो चले अब विंडो का फ्रेम तयार है तुम्हें बस इसे पेंट करना है और सोफी ने ब्रिक्स लगा ली लेकिन उसके पास एक और ज़रूरी काम है रूफ पर टाइल्स होनी चाहिए घर अच्छा दिखेगा चलो परपल चुने मैं सोफी की मदद करूँगी हमें यहां रेट की जरूरत है अब टाइल्स को रूफ पर लगाए लेकिन यह अभी शुरुवात है टाइल्स की कुछ और लेयर्स और रूफ तयार हो जाएगी सोफी हमने कर दिखाया ड़ बहार की तरफ से घर तयार है अंदर का हिस्सा कौन बनाएगा वाउ यहां बहुत सारी जगा है लेकिन वाल पेपर काफी नहीं है चलो काम शरू करें अंदर का हिस्सा एरी होगा सबसे अच्छा आइडिया है डबल साइडी टेप पर वाल पेपर लगाए बुरा नहीं है सोफी लेकिन तुम बहतर कर सकती हो क्या तुम्हें ये स्वीट लाइट्स पसंद है इनसे दिवारों को सजाए तुम्हें ये अच्छा लगा बिल्कुल लेकिन मुझे जाना होगा मैं जल्दी ही वापिस आ जाऊंगी ये क्या करने वाली है सोफी ने कुछ बड़ा सोचा है कमफर्ट बहुत जरूरी है सोफी तुम बढ़िया कर रही हो मैं तुम्हारी मदद करती हू कितना सॉफ्ट रग है बीन बैच्चेर बहुत बढ़िया है ये काफी बहतर है है ना क्या तुम्हारी पता है हमें आग किस चीज की तरवरत है टेबल की इसे खिड़की के पास रखें चलो काम शुरू करें स्टाइरो फोर्म पर फ्लार की शेप परला टेबल टॉप बनाएं इसे काटे हो गया कैसा लग रहा है सोफी ब्रावो जैन अब पाइप टेबल लेक पर टेबल टॉप लगाएं इस थरा अब हम पेंट कर सकते हैं फ्लार टेबल पिंक कलर का होगा स्टाइक पर लीव्ज लगाएं टेबल को पॉट में लगाएं सोफी, मैं आ रही हूँ वाव, ये संदर है अब टेबल की वज़ा से यहां बहुत अच्छा लग रहा है हम यहां अपने मन पसंद लाज लगा सकते हैं तुम टी पाटी कर सकते हो हाँ जेन, क्या तुम पीना चाहती हो? नहीं, बिल्कुल नहीं घर में स्नैक्स रखने की जगा नहीं है कुछ कर न होगा ये देखो लड़की हमें इन दो टुकडों की जरूर रथ है तुमें पता है ये क्या है? ये मेरा पडोसी टोरो है आख और नाख लगाएं स्नैक्स के लिए छोटी बासकित लगाएं सोफी ये बढ़िया है अब घर बढ़िया है कोई भी कैंडी नहीं खाई जेन मेरे पास एक आइडिया है मैं आप ही वापिस आई ओ आप क्या हो रहा है? लड़कियों गेम खत्म हो गई मैं ये ले रही हूँ ये वापिस करो ये ठीक नहीं है परिशान मत हो लड़कियों स्वीट्स के बदले में रोप बील अब हमें रोप की ज़रुरत नहीं है सोफी के पास एक और अच्छा आइडिया है वो पॉट होल्डर बनाएगी ये असान है गुडन बास्केट के ओपर रोप लपेटे सोफी तुम क्या कर रही हो ओ खीक है ये पॉट होल्डर है मैं तुम्हारी मदद करती हूँ बहुत बढ़िया चलो अब इसे घर में लेकर चले हम पॉट होल्डर को आच्छी जगा पर रखेंगे ये सुन्दर सजावट है घर में हमेशा करने के लिए कुछ काम होता है जैसे की तुम कुछ सेलफीज ले सकते हो और सोफी टैन होना चाहती है लेकिन आज जाद दूप नहीं है उसे करने के लिए कुछ और करना होगा जेन पकड़ो हे ये क्या है? क्या? एक आइडिया है सोफी हम लाम्प बनाएंगे बेस तयार है हमें इसे छोटे अम्रेला से सजाना होगा जितना ब्राइट होगा उतना अच्छा लगेगा लेकिन लाम्प में सबसे ज़ादा ज़रूरी चीज़ मिसिंग है एक लाइट बल्द अब ठीक है लाम्प को छट पटांगे बहुत बढ़िया और चलो अब चेक करें ये सब कुछ काम कर रहा है घर हाउस वामिंग बाटी के लिए तयार है लेकिन एक चीज़ बची है जेन जो मैं कर रही हूँ वही करो हमारा घर अभी भी नहीं उड़ रहा घर को उड़ाने के लिए आपको बहुत सारे बलूंस की जरूरत होगी और और ज़ादा लगता है ये काम कर रहा है घर उड़ने के लिए तयार है इसे पकड़ो जेन मैं कोशिश कर रही हूँ सोफी ऐसे काम नहीं चलेगा घर को बांध नहोगा ये फिर नहीं भागेगा मैं सब कुछ कर दूँगी जेन इसे मत जाने देना बहुत बढ़िया आप घर को चेन्स से बांधा हुआ है अब पैसेंजर्स को बैठना होगा जेन जल्दी करो धीरे इस तरह देखो हम कहा है हवा में मुझे विश्वास नहीं हो रहा हमारा घर उड़ रहा है जेन ये हमारा स्कूल है तुमने देखा हाँ हे दोस्तों तुम कैसे हो हम बलून राइट पर है माफ करना हम तुम्हें बुलाना बूल गए थे अगली बार ठीक है कहीं जाने के लिए आप टिकेट्स खरीदना ज़रूरी नहीं है तुम्हें अपना खुद का फ्लाइंग हाउस बनाना होगा रुको हम लांड कैसे करेंगे लेकिन वो इस बारे में बाद में सोचेंगे क्या सभी को पैट नहीं चाहें ओ वो देखो ये कितना प्यारा है बिचारा बेवी तुम अकेले हो यहाँ दरो मत हम तुम्हें चोट नहीं पहुंचाएंगे इसे भूप लगी होगी क्या तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रही हो हमें इसे घर ले जाना चाहें चलो चले हाई लड़कियों मैं घर आ गई ओ नहीं ये अजीब सी स्मेल कैसी है बाल ओ नहीं मेरे घर में नहीं मजे वो जान वर दो अभी ये कितना प्यारा है मजे हमेशा से डॉप चाहें था क्या वो मेरे साथ बॉल से खेलेगा क्या चल रहा है लगता है हम मुसीबत में है तो मैं ये कहां से मिला इसे जहां से लाई हो वही छोड़ा नहीं ये कितना छोटा और बे सहारा है डॉप से यहां नहीं रह सकते बिचारा वो हमारे बिना वहां क्या करेगा देखो उसका खेलाओना नहीं ये तो काफी बुरा हुआ वो हमारे बिना कितना बे सहारा होगा बिचारा वो वो उसे बाहर ठण लग रही होगी क्या हो रहा है ये गलत है ये भरानक है वो बारिश में ठण से मर जाएगा ओ, मेरे हिसाब से हमें थोड़ा शान्थ हो जाना चाहिए हमारे रोने की आवाद से दिवारे काम रही है वो हू, देखो यहां क्या हो रहा है वहाँ पर कुछ है चलो चल कर देखे वाव, ये तो कोई रास्ता है ये नहीं हो सकता ये तो किसी खूफिया कमरे जैसा लग रहा है ये शामदार है चलो अंदर चले ना जाने अंदर क्या है वाव, ये सब यहां कैसे आया ये कितना मस्त है हम लाइट सौन कर सकते है बढ़िया, हमें इस समय ऐसे ही खूफिया कमरे की जुरुत है हाँ हम यहां बोगो को रख सकते है चलो चले वो भी शायद हमारे आने का इंकजार कर रहा होगा ध्यान से, किसी को पता ना चले जल्दी यहां कोई भी नहीं है हमें यहां कोई नहीं ढूल पाएगा ठीक है, हम पहुँच गए ये इसके लिए एक सर्प्राइज होगा काशुनों ने मेरे ले कुछ स्वादिष्ट और खास बनाया हो वाला, ये किसा है? क्या तुम्हें ये पसंद आया? ये डॉग के लिए उसका सपना पूरे होने जैसा तो नहीं है पर ये सडक से तो बहतर ही है अब तुम यहां रहोगे और हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे ये बड़िया है, है ना? चलो इस जगह को ठीक करें ये काफी आराम दायक हो जाएगी ठीक है, चलो शुरू करें मैरी, वहां बैटी मत रहो पर बोबो का क्या होगा? मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकती हमें कुछ करना होगा ये रहा, इससे बोबो के लिए बड़िया बेट बन जाएगा पक्का, मुझे नहीं लगता कि उसे ये पसंद आएगा उसे ये पसंद आएगा, हो गया देखो ये कैसा लग रहा है इंसानों वाला बे, ये बड़िया आइडिया है मुझे देखने दो वाउ, बोबो को ये पसंद आएगा ये मुझे दो ये अच्छे से मैच होना चाहे वरना वो दुखी हो जाएगा उसे बलकुल भी शक नहीं होना चाहे हो गया, मेरे हिसाब से ये ठीक है सही कहा, इसमें कुछ भी अलग नहीं लग रहा चलो, बेबी, यहाँ आओ आराम दायक है, है ना थोड़ा सा आराम कर लो, हम अभी वापिस आते हैं क्या उन्हें सच में लगता है कि वो मुझे बेवकूफ बना सकते है लगता है यहाँ कोई नहीं है चलो मैरी, रास्ता साफ है हमें खूफिया कमरे के रास्ते को चीपाना होगा हाँ, मुझे पता है क्या करना है हमें एक बड़ा पोस्टर बनाना होगा वहाँ खड़ी हो जाओ, तैयार हो जाओ नहीं, इससे काम नहीं बनेगा बड़िया, अब सही लग रही है थोड़ी से और शॉर्ट्स ये बड़िया है, ये काफी बड़िया पोस्टर होने वाला है चलो देखे, वाउ, ये बड़िया है ओ, हाँ, छिपने का अच्छा तरीका है अच्छा है, मॉम को बलकुल शक नहीं होगा बोबो को यहाँ पर काफी अच्छा लगना चाहिए हाँ, आखेकार ये उसका घर है हो गया, ये लगबग तैयार है और ये रहा मालिक का पोट्रेट ज़रा सुनो, क्या तुम कुछ भूल नहीं रहे हो उप्स, लगता है बोबो को बातरूम जाना है मैरी, क्या तुम पागल हो गई हो? मॉम वही है, तुम हमारा सारा क्यांकराया खराब कर दोगी ऐसा नहीं होना चाहिए मेरे घर में कोई जानवर नहीं तुम क्या कहना चाहती हो? मेरे पास एक कार्या है हम अपने पपी के लिए एक अलग टॉलेट बनाएंगे हाँ, हमें यहीं चाहिए चलो, हमें बस कार्टबोर का बोक्स चाहिए ठीक है, उसके लिए यह सही रहेगा दर्वाजा तयार है, इसे यहां लगाओ बढ़िया, कूल हमारे डॉगी का अपना प्राइवेट वी आईपी टॉलेट होगा रखो, हमें कुछ और बीचाहिए हम पेपर तो भूल ही गए मैं तुम्हारी मदद करती हूँ मैं बस थोड़ी सी कन्फ्यूस्ट हूँ देखो, यह वाला साइज सही है बढ़िया, बोबो के लिए यह सही रहेगा पेट टॉलेट तैयार है चलो, बेबी शर्माओ मत अंदल आओ, तुम कर सकते हो चलो, दर्वाजा बन करो और थोड़ी देर इंतजार करते हैं उप्स, बदबू तुम मेरी मदद कर सकते थे सब मुझे खुद क्यों करना पड़ता है लगता है बोबो को भूख लगी है तो तुम क्या खाना चाहोगे? चलो, चुनो, तुम्हारे लिए कुछ भी फिश कैसी रहेगी? या किबल, मैं समझ गई तुम्हें हटी चाहेए ओ, हाँ, मुझे यही चाहेए भारी मदद करते हैं ठीक है, बस बहुत हुआ मुझे भूक लग रही है जरूर, हम हट जाते है खुश्बू तो अच्छी है और इसका स्वाद भी अच्छा है बहुत बढ़िया, मुझे लगता है उसे यह पसंद आया ओ, नहीं, कितना गीला है यहाँ बेस्ट को कौन है ब्रावो, बढ़िया यमी, पर यह इतना कम क्यों है मैं और खाना चाहूंगा बुरा समय खत्म हुआ अब आराम करने का समय है आखिरकार चल करना अच्छा रहता है तुम्हें अपना फेस मास्ट कैसा लगा बेबी बस सोना मत बेस्ट है ओ, बेबी, तुम काफी रिफ्रेश्ट लग रहे हो और अब चलो ब्यूटी ट्रीट्मेंट्स करते हैं चंता मत करो, हम तुम्हें हैंसम बना देंगे तुम्हारे बाल बढ़िया लग रहे हैं तुम टाउन के बेस्ट डॉग लगोगे हमें बस यन्हें ठीक करना होगा हो गया, तुम तयार हो ये देखो, क्या चमतकार है हेई, क्या तुम मेरे साथ मजाग कर रही हो ओ, बोबो, तुम कितने हैंसम हो हमारी किस्पत अच्छी है कि हमें तुम मिले पैनी, देखो, मैंने क्या इन्वेंट किया हमारे फरी बॉय को फिट रहना होगा ये अच्छा आडिया है चलो, वरक आउट करने में उसकी मदद करते हैं ठीक है, चलो, शुरू करें मेरे हिसाब से छोटु को ये पसंद आएगा बिल्कुल, उसे पसंद आएगा खेर, क्या तुम तयार हो ये काफी दिल्चस्प होने वाला है चलो, उसके लिए स्पोर्ट जोन बनाए उसे इसकी जुरुत है ये बुरा नहीं है मेरे हिसाब से ये ठीक रहेगा बोबो, ये देखो क्या ये बड़िया नहीं है चलो, हमारे बाद रिपीट करो ये आसान है खेट, क्या हुआ क्या तो में बिल्कुल भी दिल्चस्पी नहीं है मदद करो, ये मुझसे चाहते क्या है लगता है बोबो को ये पसंद नहीं आया हाँ, वो एठलीट नहीं है शायद हमारे छोटे फरीगाय को योग पसंद है हाँ, और उसका पसंदिदा पोस शावासन है खेलने का समय है चलो, मेरी, क्या तुमने वो सुना चलो, चल कर देखें, कौन हो सकता है क्या इस बेबी को भी घर चाहिए और वो यहां केसे आया बोबो, हम तुम्हारे लिए नया दोस्त लाए है ओ, कितने प्यारे है ओ, नहीं, अब कौन है लगता है हमें बेगर जानवरों के लिए शेल्टर खोल देना चाहिए इस प्यारी कैट को देखो काश ये सब दोस्त बन जाए क्या तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रही हूँ हाँ, ये एक बड़िया पार्टी होने वाली है चलो बच्चों, मज़े करते हैं मज़े समझ नहीं आ रहा ये गाने की आवास खाहां से आ रही है ये अजीब है मुझे लगता है कि ये दिवार के पीछे से आ रही है ऐसा नहीं हो सकता ठीक है ये क्या है ममी सब पता लगा लेगी वाउ, मज़े पता था कि यहाँ कुछ दो गरबर है उप्स, ममी आपको हमारा खुपिया कमरा कैसे मिला अब ये बरदाश से बाहर है ममी, हम समझा सकते है मुझे नहीं लगता कि तुम कुछ समझा पाओगे ठीक है, अब सब खतम क्या हुआ, ये क्या है क्या ये मेरे लिए है बेस्ट मॉप, कितना समार डॉगी है ठीक है, ये परी मॉन्स्टर्स यहाँ रह सकते है ओ, बढ़िया ये कितनी बढ़िया बात है